Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग एक क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि यूनिवर्सिटी में पूछा हुआ क्वेश्चन है यूनिट सेकंड से रिलेटेड। और ये जो हम लोग सीरीज कर रहे हैं वो आपका basic electrical engineering का है। तो देखिए उसमें जो यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन पूछा गया था ऑड सेमेस्टर 2021-22 का ये क्वेश्चन है। और आप देखें तो क्या क्वेश्चन पूछा गया है, explain series resonance in RLC series circuit. यानी कि ये आपको जो सीरीज रेजोनेंस का डेरिवेशन होता है जिसमें F R is equal to one upon two pi under root one upon L C, वो पूरा डेरिवेशन करना था। तो वो थ्योरेटिकल है, तो ये मैं आपको जो है ऑलरेडी वीडियो दे चुका हूँ, बना चुका हूँ, इस पर डिटेल में वीडियो है। मैं ऊपर आपको लिंक डाल दूंगा I card पे, आई बटन पे, आप वहाँ से देख सकते हो। और मेनली हम यहाँ पे न्यूमेरिकल के बारे में बात कर रहे हैं। मैंने ये पूरा क्वेश्चन इसलिए लिखा था जिससे कि आपको आइडिया मिले कि यूनिवर्सिटी एग्जाम में क्या पूछा जाता है और क्या हम उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं क्या। तो आप देखिए, और ये क्वेश्चन भी 10 नंबर का है। तो आप देखो क्वेश्चन न्यूमेरिकल में क्या पूछा है, कहा कि a series RLC circuit has R is equal to 10, ना रेजिस्टेंस की जो वैल्यू दी गई है वो कितनी है, आर की वैल्यू है 10 ओम, एल जो दिया हुआ है वो है 0.1 हेनरी और सी जो दिया हुआ है वो 8 माइक्रोफैरेड। ये तीनों दी गई हैं। अब आपसे कहा गया है कि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी निकालो, क्वालिटी फैक्टर निकालो और हाफ पावर फ्रीक्वेंसीज निकालो। तो आप देखिए आपको आ, क्या करना होगा, सिंपली रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आपको निकालना है। तो उसका फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है, F R is equal to one upon two pi under root one upon L C. देखिए ध्यान देना है, सीरीज रेजोनेंस है तो सीरीज रेजोनेंस है तो ऑब्वियस बात है उसी का ही फॉर्मूला हम जो है अप्लाई भी करेंगे। तो क्या आ जाएगा, one upon two pi under root one upon L की वैल्यू है जीरो पॉइंट वन इंटू सी की जो वैल्यू है वो है eight into ten to the power minus six. Micro में दिया तो उसको फैरेड में चेंज करना ही पड़ेगा। तो आप इसको चेंज कर लेंगे और न्यूमेरिकल वैल्यू सब पुट करेंगे तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा 178.03 हर्ट्ज, ये वैल्यू हमें मिल जाएगी। अब इसके बाद हमसे पूछा गया क्वालिटी फैक्टर, तो क्वालिटी फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है Q is equal to one upon R under root L by C, ये फॉर्मूला होता है। अब वैल्यूज हम यहाँ पे पुट करेंगे, देखिए तो वन अपॉन आर, आर की वैल्यू कितनी दी है टेन इंटू ना, देखिए यहाँ पे दिया है टेन और एल कितना है जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट वन अपॉन सी की वैल्यू कितनी है eight into ten to the power minus six. अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको जो है क्यू की वैल्यू मिल जाएगी।
तो देखिए वैल्यू मिल गई 11.18, ये हो गया हमारा क्यू। अब हाफ power फ्रिक्वेंसीज पूछे गई है, तो हाफ power फ्रिक्वेंसीज का जो फॉर्मूला है वो होता है आपका F one is equal to F R minus delta F upon two. अब इसमें वैल्यू पुट करोगे, एफ आर की वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट कर रखी है 178 माइनस आपका डेल्टा एफ। अब डेल्टा एफ हमको नहीं पता है, तो डेल्टा एफ का जो फॉर्मूला है वो हमें पहले डेल्टा एफ की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो डेल्टा एफ क्या होता है, डेल्टा एफ है हमारा बैंडविड्थ। तो बैंडविड्थ का फॉर्मूला मैं इधर अलग से किनारे लिख देता हूँ, आप देख लीजिए। डेल्टा एफ जो होता है वो होता है आपका एफ आर अपॉन क्यू। तो हम चाहें तो डेल्टा एफ निकाल लें फिर यहाँ वैल्यू रख दें, वो भी कर सकते हैं। तो देखिए तो हमें क्या मिल जाएगा, अगर हम यहाँ पे निकालते हैं तो एफ आर है आपका कितना 178.03 डिवाइडेड बाई 11.18, ये है हमारा वैल्यू। और इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो, तो वैल्यू मिल जाएगी 15.92 हर्ट्ज। अब ये वैल्यू हम यहाँ पे रख सकते हैं डेल्टा एफ की जगह पे, तो ये आ जाएगा 15.92 अपॉन टू और इसको सॉल्व करेंगे तो आपको एफ वन की वैल्यू मिल जाएगी 170.04 हर्ट्ज। ये आपको मिल गया है किसकी वैल्यू, ये है आपकी एफ वन की। ऐसे ही हम एफ टू की वैल्यू निकाल सकते हैं और एफ टू का जो फॉर्मूला होता है वो होता है F R plus delta F upon two. ये आ जाएगा 178 प्लस 15.92 अपॉन टू। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा 185.96 हर्ट्ज। तो इस तरीके से आपको जो है फ्रीक्वेंसी एफ वन और एफ टू मिल जाएगी, जिसको क्या कहते हैं हम लोग हाफ power फ्रीक्वेंसीज बोलते हैं। तो इस तरीके से आप देख रहे हो कितना आसानी से फॉर्मूले याद थे हमें और हम जो है बड़े आराम से सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।